तेहरोली थाना अंतरगत ग्राम रोरा में एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई जहां बीते दिन एक नाबालिग लड़की जिसकी उम्र मह सोले वर्ष है ने गाउं के ही एक युवक पर शादी का जहांसा दे कर शारिरिक शोशन का आरोप लगाया है आरोपी युवक का नाम बंधन पुत्र सुरेश राजपूत निवासी ग्राम रोरा है जब इस संबन्ध में पीड़त लड़की से बाचित की तो उसने बताया कि युवक ने शादी का वायदा किया था और लंबे समय तक शारिरिक शोशन करता रहा और जब पीड़ता ने आरोपी युवक पर शादी का दवाव बनाया तो उक्त युवक अपने वादे से पलट गया और शादी करने से मुना कर दिया और साथ ही वह पीड़ता को धमकाता भी रहा कि इस बारे में वह अपना मुह बंद रखे और किसी से कुछ ना कहे यह यह आप से साथ है किते दिन रखे रहा आपको आपको 2-3 महीं न साथ में रखे रहा इसास में गया नहीं थी अच्छा किते दिन के लिए गए थी जाती थी था थाने में आप से क्या कहा है अप तेहरोली थाने में गई थे छाए आपको क्या कि रहते स्पैस पर सब्क्रा हैं कु отправ कॉन कर लिए तरफ अप के साथ पापा कहां है आपको क्या मामला यहां यू वह वह मामला है जो बच्ची बतारी वो शही है आप टहरोली गए थे किया थाने थाने रपोत कर गजे Noy क्या किया रहे थे कर ते जुटा है जी माम ले ये कहा उन्हें कौन मिला था आपको दरू गई होती होई अच्छा आपने ये नहीं कहा के बच्ची कह रहे थे जुटा थोड़ी हो सकता पूरी घटना की जानकारी पीड़ता द्वारा टेहरौली थाने में दी गई टेहरौली पुलिस को जानकारी मिलते ही पुलिस ने आरोपी को तलाशना शुरू कर दिया है टेहरौली से अमिश शर्मा की रिपोर्ट बुन्देल खन टुडे जासी